आलोक शर्मा जी, कई सारी विधानसभा में उपचुनाव भी हुआ है। बिहार के अंदर एनडीए जीतता हुआ दिखाई दे रहा है। उपचुनाव में शिवराज सिंह चौहान की सरकार बच गई, उत्तर प्रदेश में थंपिंग मेजोरिटी के साथ जीत, मणिपुर में जीत, गुजरात में जीत। क्या आपको लगता है आप लगातार प्रधानमंत्री पर जो आरोप लगा रहे थे कि कोविड का मैनेजमेंट ठीक नहीं हुआ है, लॉकडाउन गलत लगा है, उसके बाद मैनेजमेंट गलत हुआ है, वेंटिलेटर्स नहीं आए हैं, आपको नहीं लगता आपका जो नैरेटिव था पूरी तरह से फेल हो गया है, कम से कम अभी तक के परिणामों को देखने के बाद?
देखिए, जहाँ तक दीपक जी बाई इलेक्शंस की बात है तो स्वाभाविक है कि चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे गुजरात हो, चाहे मणिपुर हो, जहाँ पर जिसकी सरकार होती है वहाँ पर कहीं ना कहीं झुकाव रहता है और वही चीज़ सामने देखने को मिल रही है।
ऐसा मत बोलिए आलोक जी, गोरखपुर और आप केशव प्रसाद मौर्य जी की लोकसभा जीते थे,
जहाँ तक बात कोरोना की है, नहीं आप मुझे बताइए, नहीं नहीं मुझे बताइए कि
आप जीते थे। योगी जी के सरकार में होते हुए भी योगी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी और केशव मौर्य जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी आप जीते थे योगी जी के सरकार में होने के बावजूद।
देखिए एक दो कोई लोकसभा, एक दो लोकसभा,
तो आप एक ब्लैंकेट स्टेटमेंट तो नहीं दे सकते।
देखिए मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ एक दो, एक दो, एक दो अपवाद हो सकते हैं। मैंने कहा नॉर्मली झुकाव रहता है और आप इतिहास देखेंगे तो दीपक जी आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, ऐसा ही रहा है। जहाँ तक बात कोरोना की है तो कोरोना में एक करोड़ जब पेशेंट हो गए और आज भी दिल्ली की जो हालत है तो मुझे लगता है उसके बाद कुछ कहने को बचता नहीं है। जो जीडीपी का जो हालत हुआ है और जिस तरह से बेरोजगारी बढ़ी है, आज का वो विषय नहीं है, लेकिन देश की जनता सब समझती है। जहाँ तक बात आज की है तो पूरी तरह से आज जिस तरह से विलंब किया जा रहा है रिजल्ट में जानबूझकर, पोलिस, पोस्टल बैलेट को काउंटिंग होने से रोका गया है, कहीं ना कहीं इस दाल में पूरी तरह से काला नजर आ रहा है। अभी भी आप देखिए कि लगभग 75 लाख के करीब वोटों की गिनती बाकी है और उसके बावजूद भी ये जीत गए हैं, वो नहीं जीते हैं। और वहां पर उनको आप बक्सर का एक एग्जांपल ले लीजिए, एक कैंडिडेट कांग्रेस के जीत गए, उसके बाद वहां पर दिखाया गया कि बीजेपी लीड कर रही है। और पोस्टल बैलेट का खेल बीजेपी गुजरात में भी करती रही है। गुजरात के एजुकेशन मिनिस्टर हैं भूपेंद्र चुड़ासमा, दो बार हाईकोर्ट हरा चुकी है उनको पोस्टल बैलेट के मामले में, लेकिन आज भी मंत्री हैं, सुप्रीम कोर्ट से स्टे लेकर बैठ गए हैं। तो मुझे लगता है कि आज इलेक्शन कमीशन को अपनी बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के साथ अपनी जो विश्वसनीयता है उसको बरकरार रखने का एक अच्छा मौका है। और जहां तक रिटर्निंग ऑफिसर की बात है, स्वाभाविक है कि इलेक्शन कमीशन पूरी तरह से उनको रिक्रूट करता है या उनको अपॉइंट करता है, नॉमिनेट करता है, लेकिन वो हैं सब मुख्यमंत्री के ही अधिकारी, वहां के उस प्रशासन के अधिकारी होते हैं, उन्हीं में से लोग लगते हैं। तो कहीं ना कहीं उसमें भी खेल हो रहा है। और इलेक्शन कमीशन पिछले 5-6 वर्षों से आप देखिए किस तरह से बीजेपी के इशारे पर काम करता है।